कूकर में लहसुन डालते ही चौंक जाएँगे। तो आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। नमस्कार, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं kabad se jugad। बहुत सारी ऐसी tips हैं जिससे कि आप अपने काम को बहुत ही ईजिली तरीके से कर सकते हैं, जिससे कि हमारे ढेरों पैसे भी बचेंगे और हमारे काम भी हो जाएँगे। तो चलिए सबसे पहली tips हम शेयर करते हैं आप लोगों के साथ में, जो कि बहुत ही यूज़फुल है और हमारे बहुत सारे पैसे बचने वाले हैं। तो ये जो हमारा होता है चॉकलेट का डिब्बा, इसमें जो ये हमारे अंदर में होती है प्लास्टिक, इसको हम क्या करते हैं, कचरा समझ करके इसको फेंक देते हैं। तो इसको हम फेंकने के बजाय आप डिब्बे को आप किसी यूज में ला सकते हैं, नहीं तो इसको हटा दें। और जो ये अंदर में मिलती है, इसमें इतने सारे खाने बने होते हैं जो कि ये हमारे बहुत ही यूज का है। तो चलिए इसको हम किस जगह यूज करेंगे तो आप लोग देखते रहिए। और हाँ, आप लोग कहाँ कहाँ से वीडियो देख रहे हैं, किस गांव किस शहर से, मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो इस तरह से इसमें हम पानी डाल देंगे। क्या होता है, आइस क्यूब अगर आपके पास है तो ठीक है, नहीं है तो हमें आइस जमानी होती है तो हम किसी बर्तन में भगोने में या किसी चीज़ में जम, जमाते हैं। तो वो हमारी आइस क्यूब उसको तोड़ने में बहुत ही दिक्कत होती है क्योंकि बहुत बड़ी होती है इस। तो इसको हम क्या करेंगे, अब चलिए इसको फ्रीजर में रख देते हैं। ये बहुत जल्दी जम जाती है, एक घंटे में आपकी बर्फ़ जम के तैयार हो जाएगी। और गर्मियों में तो हर कोई बर्फ़ को लेना पसंद करता है क्योंकि अगर पानी पीते हैं तब भी ठंडा पानी होना चाहिए। तो देखिए दो घंटे हो गए हैं और एक घंटा मतलब एक ही घंटे में हमारी बर्फ़ जम गई है। अब आप इसमें बड़े बर्तन में भी लगा सकते हैं और निकाल लीजिए, फिर से आप इसको लगा सकते हैं। तो देखिए निकालना भी बहुत आसान है, नीचे से थोड़ा सा दबाएंगे और ये आसानी से निकल जाएगी। कितने अच्छे से ये जम गई है और छोटे-छोटे टुकड़े भी हैं, तो इसको हमें तोड़ने में कोई दिक्कत नहीं होती। छोटे-छोटे टुकड़े होने की वजह से आपका काम आसान हो जाएगा और बच्चे भी इसको देख करके बहुत ही खुश हो जाते हैं। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो है ना kabad se jugad हमारा, कि हमारा एक भी पैसा नहीं लगा। नहीं तो आइस क्यूब खरीदते हैं तो महंगा हमें पैसा भी लगाना पड़ता है और इससे हम आसानी से बर्फ़ को जमा सकते हैं। तो देख सकते हैं कितनी ढेर सारी बर्फ़ हमारे एक डब्बे में जम के तैयार हो गई है। और अब इसमें चलिए फिर से हम जमा देते हैं। उम्मीद करती हूँ आज की tips आप लोगों को ज़रूर ये पसंद आएगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना। तो चलिए अगली हमारी tips क्या है, जैसे कभी होता है कि हम आलू बॉईल करते हैं कूकर में, तो ये हमारा कूकर जो होता है वो अंदर से काला काला हो जाता है और ऊपर कहीं गलती से पानी गिर जाता है तो वो तो साफ़ हो जाएगा, लेकिन जो अंदर कालापन आ जाता है उसके लिए हम क्या करेंगे, कोई भी आप कोल्ड ड्रिंक ले लीजिए, जो भी आपके पास जैसे होता है कभी-कभी बच जाती है और ख़राब हो जाती है जब, तो उसको हम क्या करते हैं हटा देते हैं। तो इसको हम हटाने के बजाय इस इन कामों में यूज करेंगे। तो इसमें हमने करीब दो चम्मच डाल दिया है। इसके बाद में डाल देंगे बेकिंग सोडा और इसको डाल करके सिर्फ उसको रख देना है, बाकी कुछ नहीं करना है। चारों तरफ फैला देना है और फैलाने के बाद में आप देखेंगे कि ये बहुत जल्दी, आपको कोई मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, तुरंत साफ़ हो जाएगा। और जैसे कभी ये जो पीछे का हिस्सा होता है वाइट कूकर में, तो इसमें जो है इसमें भी बहुत सारे दाग पड़ जाते हैं काले काले, डेली साफ़ करने के बावजूद भी तो बहुत सारे हो जाते हैं। तो इस पर भी हम एक चम्मच डाल देंगे यही जो कोल्ड ड्रिंक है। इसको डालने के बाद में इस पर थोड़ा सा हम चारों तरफ़ इसको फैला देंगे और जैसे इसको फैलाएँगे तो ये अपने आप ही इसका जितना ही कालापन है, जिन जो गंदगी जमी हुई है, वो बहुत जल्दी रिमूव होती है। इसके बाद में थोड़ा सा इस पर हम इनो डाल देंगे। इस तरह से इनो डालने के बाद में उंगली की सहायता से आप पूरे पे फैला दीजिए और फिर इसको पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए। अब ये आप देखेंगे कि आपको बिल्कुल भी इस पर हाथ से रगड़ने की कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ये तुरंत साफ़ हो जाएगा। तो इससे हमारा बहुत समय बचता है क्योंकि बर्तन जब गंदा होता है तो हमें खाना बनाने का मन भी नहीं करता है। तो इस तरह से इसको छोड़ देंगे। अब चलिए इसको साइड में कर देते हैं। इसको हमें पाँच मिनट हो गया तो देखिए कितनी गंदगी अपने आप ही छूट के तैयार हो गई। अब इसको आप थोड़ी सी साबुन ले लीजिए और हल्के हाथों से इस तरह से घुमा दीजिए और ज़्यादा रगड़ने की आवश्यकता नहीं, आपका कूकर एकदम साफ़ हो जाएगा। अब इसको धुल के आप देख सकते हैं कितना अच्छे से क्लीन हो गया है। उम्मीद करती हूँ ये भी है tips आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। तो देख सकते हैं इसको पाँच मिनट होने के बाद में मैंने इसको कितनी जल्दी से साफ़ हुआ है। सिर्फ मैंने साबुन लगाई और इसको इस तरह से थोड़ा सा हाथ से रगड़ दिया है। बिना रगड़े ही आपका कूकर एकदम चमक गया, जैसे लगता है कि नया सा कूकर हमारा हो गया है। तो देख सकते हैं कितना अच्छे से क्लीन हो गया है। आप भी इसी तरह अपने जले हुए कूकर हो या कढ़ाई हो, आप साफ़ कर सकते हैं। तो चलिए अगली tips हमारी है, अरबी तो हर कोई खाना पसंद करता है, लेकिन अरबी को जब हम छीलते हैं तो हाथों में हमारे खुजली ज़रूर होने लगती है, क्योंकि और ये गला भी पकड़ने लगती है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हाथों में आप ले लीजिए सरसों का ऑयल, दो तीन बूंद ऑयल ले लीजिए। मेरे हाथ में कुछ ज़्यादा ही गिर गया था, लेकिन जितना ज़्यादा आप हाथों में लगा लेंगे, पूरे हाथों में अप्लाई कर लेना है। थोड़ा सा अरबी के ऊपर भी इस तरह से लगा दीजिए। उसके बाद आप अरबी को छीलेंगे तो आपके हाथों में खुजली नहीं होगी और ना ही ये आपको मतलब ऐसे होता है ज़रा सा इसका पानी लगता है तो बहुत तेज़ी से खुजली होने लगती है। तो इसको इस तरह से छीलने के बाद में आप पानी ले लीजिए, पानी में डालते चले जाइए। अब आपके हाथों में बिल्कुल भी खुजली नहीं होगी। और अगर ये किसी किसी का गला पकड़ती है तो उसके लिए भी हम बहुत बढ़िया tips लेकर के आए हैं, आगे आप देखते रहिए। तो इस तरह से इसको छील छील करके पानी में डालते जाइए। उसके बाद में इसको हम बताते हैं इसमें हम क्या डालने वाले हैं। बहुत ही सीक्रेट चीज़ है जिससे कि आपकी अरबी बहुत अच्छी बनेगी, स्वाद भी अच्छा आएगा और आपकी अरबी बिल्कुल नहीं। अब इसको हम पहले अच्छे से साफ़ कर लेते हैं और हाथों में ऑयल लगा होना चाहिए तभी इसको धुलें। धुल के मैंने साफ़ कर लिया। अब चलिए इसमें हम थोड़ा सा नमक काटने से पहले, जब हम काटते हैं उससे पहले ही इसमें हम इस पानी में नमक डाल करके इसको पाँच दस पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं। उसके बाद में हम अरबी को कट करके बनाएंगे। तो ये जो गले में हमारे गला पकड़ने लगती है वो नहीं होगा और अच्छे से हमारी सब्ज़ी भी बहुत अच्छी बनती है। तो इस तरह से हम इसके दो तीन टुकड़े कर देंगे। अगर बड़ी है तो तीन टुकड़े करेंगे, नहीं तो दो टुकड़े करके इसको हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे।
और फिर इसकी सब्ज़ी बनाएँगे तो ये बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनती है और हमारे हाथों में भी खुजली नहीं होगी। उम्मीद करती हूँ ये भी टिप्स आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए अगली टिप्स हमारी क्या है। इस समय नया लहसुन आ रहा है, इसको छीलने में बहुत ही प्रॉब्लम होती है। इसको हम किस तरह से छीलें, क्योंकि ये छिलका बहुत पतला होता है और इसको छीलते छीलते हमारे नेल्स भी दर्द होने लगते हैं। कभी कभी ऐसा होता है नेल्स के अंदर कहीं गलती से थोड़ा सा छिलका चला जाता है तो बहुत दिक्कत होती है। तो इसीलिए हम आज आप लोगों के साथ में शेयर करने जा रहे हैं कि नए लहसुन को हम किस तरह से छीलें जिससे कि हमको समय न लगे। तो कूकर ले लीजिए ले लीजिए और कूकर में डाल दीजिए एक गिलास पानी। पानी डाल करके कूकर का ढक्कन लगा दीजिए और इसको पानी को हमें गर्म कर लेना है। तो चलिए इसको गैस पे चढ़ा करके सिर्फ इसको एक बॉईल लगाना है, ज़्यादा नहीं, सिर्फ पानी उबलने लगे उतना ही गर्म करना है। और गर्म करने के बाद में आप देखेंगे आपका लहसुन, अब एक कटोरी ले लीजिए या कप ले लीजिए, जो भी आपके पास बर्तन सम, समझ में आए उसमें आप रख सकते हैं, चाहे गिलास में भी रख सकते हैं। इस तरह से इस सारा लहसुन मैंने रख दिया है। अब ये पानी हमारा खौल चुका है, इसी के अंदर इसको हम कटोरी को रख देंगे। इसमें पानी डालने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ कटोरी उसी पानी के अंदर रख देना है और इसका ढक्कन लगा देना है। अब इसको 10 मिनट के लिए ऐसे कूकर को बंद करके छोड़ देना है। जब भी समय मिले तो इस तरह से हम छील करके लहसुन ढेर सारा रख सकते हैं। तो देखिए इसमें भाप बन गई है, जितना भी लहसुन था हमारा वो अब हम इस कटोरी को बाहर निकाल लेते हैं और पानी अलग कर देते हैं। तो अब इसको छीलने में हमें कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि नए लहसुन में ज़्यादा दिक्कत होती है और पुराना तो बहुत जल्दी छिल जाता है। अब इसको देखिए कितनी जल्दी से ये लहसुन हमारा छिल जाएगा तुरंत। चाहे जितना ढेर सारा लहसुन छील करके आप रख सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आज की हमारी ये लहसुन वाली इसमें से आपको कौन सी टिप्स सबसे ज़्यादा पसंद आई मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें, और जो भी पसंद आई हो तो मुझे ज़रूर बताना। तो इस तरह से देख सकते हैं कितनी जल्दी हम लहसुन को छील सकते हैं और छील करके आप फ्रीज में स्टोर करके किसी ढक्कन वाले डब्बे में रख करके आप रख सकते हैं, क्योंकि लहसुन जब छिला रखा रहता है तो हमारा काम बहुत आसान हो जाता है, क्योंकि लहसुन छीलने में ही सारा समय निकल जाता है और मॉर्निंग में तो सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है। तो देखिए कितनी जल्दी से हमारा लहसुन सारा छिल गया है। क्यों और नए लहसुन में ही दिक्कत होती है, पुराना तो ऑटोमेटिक बढ़िया से छिल जाता है। उसकी हमें आप लोगों के साथ में शेयर की हूँ कि बोतल में आप डाल करके लहसुन को छीलें तो वहाँ पे जा कर के देख सकते हैं पुराने लहसुन को छीलने के लिए नया लहसुन इसी तरह आप चाहे जितना हो आप ढेर सारा लहसुन बिल्कुल पाँच मिनट भी नहीं लगेगा। अगर लगे कि ऊपर का जो हमारा होता है वो उसको थोड़ा सा चाकू से कट कर देंगे तो और भी अच्छे से ये तुरंत छिल जाएगा। तो देख सकते हैं कितना ढेर सारा लहसुन मैंने छील के तैयार कर लिया है। अब इसको आप स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी आवश्यकता हो तो आप इन लहसुन को अपने यूज में ले सकते हैं। आशा करती हूँ आज की टिप्स आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होंगी। पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना और अपनों के साथ शेयर ज़रूर करना और मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।